आप ये देखें 2008 मुंबई एटेक के चार दिन बाद हम लोग अपनी अपनी जिन्दगियों में लौट गए कोई धरना वरना कुछ नहीं लगा कोई शोर शराबा नहीं हुआ अगर आज मुंबई हुआ होता जंग के धाने पे खड़े होते हम ये फर्क है पहले की उकूमतों में और मोदी सहाब में नवस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे वर्ल्ड न्यूजान इडिया चैनल पर बहुत ही स्वागत है यदि आप इस चैनल में नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो अच्छा लगया तो लाइक और सेड़ बनता है दो एक पर्टिकुलर कम्यूनिटी से प्यार सायद पाकिस्तान को पता नहीं है कि FATF के ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट में डालने का असली रीजन क्या है और वो अपने हांको पीस लविंग कंट्री कहना बंद करें और जब यही बात इंडियन मीडिया के एक रिपोर्टर उनको समझाने की कौसिस की कि ये दि मोधी साब के टैनियर में 2008 हुआ होता मुंबई तो उनकी क्या हालत होती है और उनके चेहरे पे इस टाइप का डर भी आप देख पाएंगे कि नरेंद मोधी ये दि 2008 में बीम होते तो उनकी क्या हालत कर देते इस वीडियो में आप जवाब देते वे उनकी बोलती बंद कर दिये योदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सेर्गन ना ना बुलेगा जै हिंद जै भारत पाकिसान ने हमेशा जंग बंदी आमनों मुजाकरात की वजीर आजम ने कहा है कि भारत एक कदम बढ़ाए हम दो बढ़ाने को त्यार हैं भारत कश्मीर में जल्म खतम करें पाकिस्तान हाथ आगे बढ़ाने को त्यार है भारत मकमूजा कश्मीर में कैद जो कश्मीरी हैं उनको आज़ाद करें जिनको काले कानून पीडिये के तहट बिला किसी जवास दो सालों के लिए गिरफतार किया जाता है पाकिस 370 को खतम करने का गेर कानूनी फैसला वापिस ले पाकिस्तान हाथ बढ़ाने को त्यार है पाकिस्तान ने हमेशा अमन की बात किये पुरी दुनिया जानती है मकमुजा किश्मीर पर आपका बकाईधा कबजा है अटू टंग है हमारा अतू टंग के अंगं गली है मुझे समझ नहीं आती कि कोल फेल में इतना त्जाद है आपके सरे रहना नहीं चाते है पिर भी आप उन पे बकाईधा काबिज है आप लोग उनकी राइ नहीं जानतें, उनकी राइ को जानी चाहे हैं, ही African कुडरादियत उनको देना चाहिए उनकी राइ जानने से, ही के खुडरादियत देने से, आप लोग क्यू इतना घवब्रात तें और अचरवरसाल के जानते हैं, आपके सामने हैं? क्या चाहती है आपकी गवर्मेंट, क्या चाहते है निरेंदर मोदी, क्या एजेंड है उनका? पाकिस्तान से लोटने के बाद वहाँ पर जो मैंने वक्त गुजारा, उसके बारे में मैंने अपने लोगों को बताया सबने मुझे से पूछा कि बाद बताओ कैसा है पाकिस्तान, तो मैंने ये कहा कि वहाँ पर भी जो मा है वो भी वही ख्वाब देखती है अपने बच्चों के लिए, जो हमारी माएं हमारे लिए देखती है वहाँ भी माँ चाहती है कि उसके बच्चे के पास अच्छा रोजगार हो, उसे अच्छी तालीम मिले, वो दुनिया में तरक्की करे, उसकी शादी हो, और वो फूले फले मेरी माँ जो मेरे लिए ख्वाब देखती है, पाकिस्तान की हर माँ अपने बच्चे के लिए वोई ख्वाब देखती है, वो यह नहीं चाहती कि उसका बच्चा कब तालीम ख़त्म करके और जहाद पर चला जाए तो यह हमारे दर्मियान जो मिस्कंसेप्शन हैं, मैं समझता हूँ, पाकिस्तान is a highly misunderstood country around the world आपने जिस तरह से इंट्रो दिया, वहां से बात करना जो है, वो बड़ा मुश्किल हो जाता है खास तोर से जब आप चाते हों कि अमन की बात कर रहे हैं कुछ और मुझे ऐसे लगा कि मानो आप गौरी गजनवी अब्दाली सारे ही हमारे उपर ठोक रही हो एक के बाद एक, अब आते हैं आपके सवाल के जवाब की तरफ आगे मैं आपके तरफ आती हूँ, आप सवाल क वी टेबल पर बैठ के हल करना चाते हैं, अमन से कौन दूर भागते हैं, इंतिशार पसंद कौन हैं, इतनी गरम दिमाग और गरम सोच कौन रखते हैं, आपका प्राइम मिनिस्टर ने रिंदर मोदी आपने सवाल पूछ लिया, मुझे जवाब इसका मुकमल देने दे हैं, प्लीज, तो आपने कह दिया कि मोदी साहब नहीं चाते कि दोनों मुलकों के दर्मियान अमन हो, तो मैं आपको ये बता दूँ कि हिंदुस्तान की तारीख मोदी साहब से शुरू नहीं होती, आप चौदा से पहले का भी एक हंदुस्तान है, अथर काजमी साहब अभी कह रहे थे कि जी एक रजीम चेंज के दुरत है और ये रीजीम से बात नहीं हो सकती, फरक सिर्फ इतना है, फरक सिर्फ इतना है कि इस रेजीम ने भी आने के बाद में अपनी तरफ से पाकिस्तान को हो या फिर हमारे यहां पे हुरियत के जो लीडर्स हो उनको रीच आउट करने की कोशिश की है सेयद अली गिलानी को मोदी सहाब ने इलेक्ट होने के बिल्कुल फॉरी तौर पर उन्होंने हलव भी नहीं लिया था उससे पहले उन्होंने अपने दो एमेसरी बेजे बातचीत के लिए और उनसे ये कहा कि अगर आप कश्मीर पर कोई हमसे कमिट्मेंट चाहते हैं तो हम आपसे बात करने के लिए तयार हैं आएं बैठें ये मोदी सहाब का जैस्चर तब है कि जब उन्होंने ओध भी नहीं ली है अपनी तो गिलानी सहाब का तालुक RSS से है इसलिए मैंने उनकी बात को सीरिसली नहीं लिया कितनी अजीब बात है वो इनसान जिसका तालुक जमाते इसलामी से हो उसे इस बात पर एतराज है कि सामने वाला RSS से है ये क्या बात हुई देखें जी आपको मैं ये बता दूँ हिंदुस्तान और पाकि अब तो कारगिल वार के दौरान भी नहीं था मैं चाहता हूं कि एक सीरियसनेस हो पाकिस्तान की तरफ से डायलोग में कोई इंटेंट हो इशू बेस्ट हो और वो मिनिंग्फुल हो मुझे लिए लगता कि पाकिस्तान के तरफ से जो डायलोग की पेशकश है उनमें ये ती लोदी साहब ने आपके प्राइम मिनिस्टर नवाश शरीफ साहब को बुलाया अपनी स्वेरिंग इन सर्मनी में वो लहौर भी गए लेकिन उसके बाद क्या हुआ उसके बाद पठान कोट हुआ उसके बाद में उरी हुआ उसके बाद में पुलवामा हुआ आज इंडिया के अंदर एक बहुत ही popular sentiment है और वो यह है कि यहां के लोगों ने यह कर दिया है कि talks and terror cannot go together मैं जब पाकिस्तान आ रहा था तो लोगों ने मुझे से का कि हमने सुना है तुम कल पाकिस्तान जा रहे हो तो मैंने का जी मैं जा रहा हूँ तुने बेटा हमारा एक पेगाम लेते हम लोग अपनी अपनी जिंदगियों में लौट गए कोई धरना वरना कुछ नहीं लगा कोई शोर शराबा नहीं हुआ अगर आज मुंबई हुआ होता जंग के धाने पे खड़े होते हम यह फर्क है पहले की हुकूमतों में और मोधी साहब में हम आएं यूएन रेसलूश का रिजोलूशन 47 है आप उसको अगर पढ़ें तो उसमें तीन बाते लिखी हुई है कि वहां पर रायशुमारी जो होगी वो क्या उसका चार्टन होगा किस तरह से वो होगी पहली शर्त यह है कि पाकिस्तान को अपने यहां से सारी फोर्सेज और सारे जितने भी नॉन कश पैसर और जमू एंड कश्मीर जमू कश्मीर के लोग तो अजादी थे जी आप ही ने स्टेंड स्टिल अग्रीमेंट साइन किया उनके साथ और आप ही ने उसका वाइलेशन भी किया एर मार्शल अजगर खान साब ने अपनी किताब में और टीवी इंट्रिव्यू में हम महब्बत चाहते हैं अमन चाहते हिंदोस्तान के साथ तो आप आप बस ये किश्मीर का ही जो मसला है इसको हल कर दें तो उसके बाद में तो हम एक ही लोग हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है वरना फिर वो ही होगा जो आज तक होता आया है तो मैंने उनसे पूचा क्या हुआ है आज तक वो कहते हैं वह हिंदोस्तान को मुझ की खानी पड़ी है मुझे हरानी हुई आपकी ये बात सुनकर वहां की सिविल सोसाइटी की मैंने तीन चार आर्टिकल बीबी सी के दिये मैंने का आप जरह इसे पढ़ें कि दुनिया क्या कहती है इन जंगों के बारे में त देखें जी कश्मीरियों का सबसे बड़ा जो शिक्वा होना चाहिए वो आप लोगों से होना चाहिए वो तो अज़ादी थे आ ना आप अबाईली हमला करते ना आज ये नौबत यहां आती यूएन सेक्यूर्टी काउंसिल के जो रिजलूशन है उसमें तीन चार आता हू है एक जबान है अतर आप इस बात से अग्री करेंगे बहुत से लोग ऐसे हैं जो के पड़े लिखे नहीं है जिनका आईक्यू लेवल इतना ज्यादा नहीं है लेकिन जिसना आप लंडन में रहते हैं अतर तो वहां पे बहुत से लोग फरफर अंग्रेजी बोलते हैं क्यो यह ना करें आप आप बारा मिनित तक करने की कि पाकिस्तानी मुआशरे में जो सच है वो अंग्रेजी में लिखना कुछ हद तक पॉसिबल और उर्दू में सच लिखना बेहद मुश्किल है कि ठीक है और यह शायद आपके मुल्की इस्टैब्लिश्मेंट को सूट करता है कि अगर जब तक 1995 परसेंट अवाम उर्दू स्पीकिंग है उन्हें अंग्रेजी नहीं आती तो हम अपना बयानियां चला सकते हैं यह जो मर्जी इनको बता दें कि मैं आपको सुनूंगा अब आप सुनने की बारिज आप आपकी है आप अपना वक्ता तो रहें जी अगे चले आप आगे चलिएगा जी प्रीज आपना अगला पॉइंट जरा डिसकस करें अग्रेजी पहले पॉइंट पर शामिल करने दिए पगले पॉइंट पर चले पर अप इसलिए कांसलर से पॉइंट पर शामिल करें जागे आप अपनी नॉन कश्मीरी इसको बाहर निकालेगा उसके बाद हिंदुस्तान भी अपनी फोर्स को विड्रॉ करेगा हता कि थोड़ी बहुत फोर्स मैंटेन रखेगा वहां पर लॉइन ओर को मैंटेन करने के रहत में वहां पर रेफریंडम होना था तो ना पाकिस्तान ने फोर्सेज विड्रॉ की और ना ही उसके बाद में जो है वहां पर रेफریंडम की नौ बताई ना नौमन्न तेल था ना रादा नाची आब आ जाते हैं आगे इसके उपर आपके जो आरैसेस की रेसिस अडियोल terrorist attack किये हैं देखें जी जितने terrorist attack होते हैं sorry to say sorry to say उसमें से ज्यादा तर जो attack होते हैं वो मुसल्मानों की तरफ से होते हैं दुनिया के अंदर 150 से ज्यादा तंजीमें हैं ये अल-काइदा अल-शबाब बोको हराम अफरीका तक चले जाएं आप तालेबान जैश-e- सिपाय सहाबा लश्कर जंगवी ये ला ये तुमाम जो और्गनाइसेशन से हैं इनकी बाबस्तगी जो है इनकी affiliation किसी खिते किसी जाएं इनकी जो जवाब दीजेगा इनकी जो रहे हैं वो कितना कितना जैश-e- जो बेजे जाते हैं कि फुल बोशन कौन है जिता जाकता सबूत है जिन्दा मिसाल है पुड़ा सबर रखे रहे हैं इस इतना कहना चाहूंगा कि पाकिस्तान पर रख सकता है को ये तना जूट को इन इस तो नहीं से लगता है आप तक बोले चले जाए एक मिन आप तर ताइम पे 7-8 मिनट नहीं दे सकती ना मुझे बारी बारी जाना है प्लीज जरा आप मौका दीजी आतर को मौका दीजे प्लीज साताइब मिनट से अपकेले बोल रहे हैं इस तरह नहीं चल सकता प्रोग्राम में प्लीज आप बात को समझें इस अधर आपकी तरफ आरी है अपनी बारी में बोलिएगा जी अतर